बिहार समस्तिपूर से देखिये रिपोर्ट जितेंद्र कुमार की कुख्याद शराब तसकर गिरफतार 25,000 का इनामी था मंज़ेलाल यादव छापेमारी के दौरान पुलिस टीम पर गोली चलाने का है आरोग। समस्तिपूर पुलिस की टीम को बड़ी काम्याभी मिली है। पुलिस की टीम में जिले का कुख्याद शराब तसकर मंज़ेलाल यादव को गिरफतार कर लिया। मंझ़ेलाल यादव पर सरकार ने 25,000 रुपे का इनाम भोशित कर रखा था। इस अपराथी की गिरफतारी से प शराब बंदी कानून लागू होने के बाद से यह शराब के धंधे में लिप्त था लेकिन अब तक इसकी गिरफतारी नहीं हो पाई थी। लेकिन मानविय सूचना संग्रा के आधार पर इसे गिरफतार करने में जिला पुलिस की टीम ने सफलता। थानक शेत्र में गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करने कहुंची पतना उत्पाद विभाग की टीम पर मजए वह उसकी साथियों ने गोली चलाई थी। हाला कि गोली बारी की इस घटना में किसी के हताहत होने की बात सामने नहीं आई थी। इस घटना के बात से ही यह फरार चल रहा था। हाल ही में इसके घर की कुर्की जबती भी कराई गई थी। इस गोली बारी की घटना में मनजए समेक बारह लोगों को नामज़ग किया गया था। जिली की टॉप टेन अपराधियों की सूची में शामिल था। डियस पी ने बताया कि मनजए लाल यादव को जिला की टॉप टेन अपराधियों की सूची में शामिल किया गया था। इस अपराधी की गिरफतारी के लिए S.I.T. लगातार छापे मारी कर रही थी। समस्तिपूर के अलावा बिहार के अन्यजिलों में भी इसकी तलाशी को लेकर कई स्थानों पर छापे मारी की गई थी। लेकिन पुलिस को सफलत नहीं मिल रही थी। बिहार में जब पूर्ण सराबंदी हुई थी। उसके पुर्भ मंजलाल राय सराब के दुकान पर सेल्समेन का काम करता था। जब सराब बंदी हो गई तो सराब के बारे में उसको जनकारी थी। और वो गोड़ास के छोटु मंडल के संपर्क में आ करके सराब का अवायत कारोबार, समस्तिपूर, बेगुसराय, मुंगेर, जमुई, जैसे जिला में करने लगा। और ये लगातार इस छेतर में समस्ति पूरी छेतर में नहीं, बलकि आने जिला में भी इसकी सक्रेता बढ़ी और इसने एक बहुत बड़ा अवायत कारोबार का सिंडिकेट ख़़ा कर लिया। पूर में भी सराबंदी के पूर में भी जेल गया था, लेकिन बाद में भी फिर से जब इस पर कारवाई होई, तो इसी करम में पूलिस पर भी इसके द्वारा गोली चलाई गई थी, जिस संबंद में सराय रंजन थाना में केस दर्ज हुआ था, और ये कई कांडों में फि उंगेर वेगा जिला में भी इस पर कांडर्ज हैं, ये बहुत ही सातिर तसकर के रूप में था, ये स्वयम कोई तक्निकी साक्षी या मोबाईल उबाईल नहीं रखता था, इसके गिराफतारी बड़ी मुश्किल थी, लेकिन इसके गुरुद जो है लगातार सूचनाय मिल लही थी, इस पर पचीस हजार रुपय का इनाम भी था, पचीस हजार रुपय के इनामी ये हमारा दिला का इनामी अभिव था, फिरारा अभिव था, इसको सूचना संग्रा करकर के गिराफतार किया गया है, जिसमें तरायर अजन थाना के रविकांद कुमार, डियाइउ के मुकेश कुमार और मुश्री घाई थना के पंकच कुमार की अहम भूमिका रही है और ये इसके पकाने के बाद इसने अपने प्राप्त हुई है अन जिला से भी इसके बारे में जनकारी ली जा रही है और इसको रिमान करने का प्रयास किया जाएगा यह सरायर अंजन थ्रना छेत्र में इसको गिरफतार किया गया है